Welcome back with the new video. आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं present perfect continuous tense के बारे में। Present perfect continuous tense ऐसा सेंटेंस जिससे हमें पता चले कि कोई भी काम पास्ट में शुरू हुआ और अभी भी जारी है, और साथ ही साथ हमें ये भी पॉसिबिलिटी है कि वो काम आगे भी जारी रहेगा, ठीक है। तो ऐसे सेंटेंस को हम present perfect continuous tense में मानते हैं, ठीक है। और इसके साथ साथ हमें इसमें टाइम के बारे में भी बताया जाता है। अब बात करते हैं कि इस सेंटेंस की पहचान कैसे करते हैं। इस सेंटेंस के एंड में भी आपको रहा है, रही है और रहे हैं इस तरह का वर्ड मिलेगा, बट उसके साथ साथ आपको पीरियड ऑफ टाइम या फिर पॉइंट ऑफ टाइम आपको दिखाया जाएगा कि इतने समय से यह काम हो रहा है, ठीक है। जैसे मैं लिखता रहता हूँ, इसमें हमें परफेक्ट एक टाइमिंग है कि वो पहले से लिखता आ रहा है, ठीक है, और वह खाती रहती है। तो इस तरह के सेंटेंस को हम present perfect continuous के तरीके से बनाएंगे। फॉर और सिंस का यूज़ हम कैसे करते हैं? इस tense में फॉर और सिंस का यूज़ एक प्रॉपर रूल होता है उसे यूज़ करने का। अगर किसी भी सेंटेंस में परफेक्ट टाइम, परफेक्ट दिन या परफेक्ट कोई साल दिया गया है कि इस साल से शुरू हुआ है या इस दिन से शुरू हुआ है, तब हम सिंस का यूज़ करते हैं और फॉर का यूज़ करते हैं किसी भी नॉन फिक्स टाइम के लिए, जैसे कि कितनी देर से हो रहा है, कितने समय से हो रहा है या फिर कितने घंटे से हो रहा है, ठीक है। पीरियड ऑफ टाइम होता है कि दो घंटों से, तीन दिनों से, चार महीनों से, इस तरह के वर्ड के लिए हम यूज़ करेंगे फॉर। और पॉइंट ऑफ टाइम होता है कि इतने टाइम से हो रहा है, तो उसके लिए हम यूज़ करेंगे सिंस। फॉर एग्जांपल दो बजे से, सोमवार से, अप्रैल से या फिर नाइनटीन नाइन्टी से, तो इसमें हम सिंस का यूज़ करेंगे, ठीक है। अब बात करते हैं कि सेंटेंस को बनाया कैसे जाता है, इसका structure क्या होता है, ठीक है। हेल्पिंग वर्ब इसमें has been और have been यूज़ की जाती है, यानी आई, यू, वी, दे और प्लूरल नाउन के साथ में हम have been यूज़ करते हैं। ही, शी, इट और सिंगुलर नेम के साथ में हम has been का यूज़ करते हैं। मेन वर्ब इसमें हमेशा सारे सब्जेक्ट्स के साथ में वर्ब की फोर्थ फॉर्म का यूज किया जाता है। फोर्थ फॉर्म यानी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में I N G लगी रहती है, ठीक है। अब बात करते हैं अफर्मेटिव सेंटेंस को किस तरीके से बनाया जाता है, ठीक है। अफर्मेटिव सेंटेंस में सबसे पहले सब्जेक्ट यूज़ होगा, उसके बाद हैज़ या हैव, फिर हम इसमें बीन लगाएंगे एंड then हम वर्ब की फोर्थ फॉर्म यानी I N G plus other words का यूज़ करेंगे। जैसे मैं सुबह से तुम्हारा इंतज़ार कर रहा हूँ, I have been waiting for you since morning. Rani दो घंटों से पढ़ रही है, Rani has been reading for two hours. वह बहुत दिनों से बीमार है, he has been ill for a long time.
ठीक है, अब बात करते हैं negative सेंटेंस की। negative सेंटेंस में रूल होता है subject plus has have plus not been. ठीक है, हैज़ हैव के बाद नॉट लगेगा, देन बीन लगेगा, has been नॉट नहीं लगेगा, प्लस वर्ब की फोर्थ फॉर्म एंड ऑब्जेक्ट। जैसे मैं सुबह से काम नहीं कर रहा हूँ, I have not been working since morning. वह दो घंटे से नहीं पढ़ रहा है, he has not been reading for two hours. तुम दो दिनों से इस स्कूल में नहीं जा रहे हो, you have not been going to this school for two days. ठीक है, अब बात करते हैं interrogative सेंटेंस की। interrogative सेंटेंस आप जब बनाएंगे तो सबसे पहले आप उसमें डब्ल्यू एच वर्ड रखेंगे, यानी क्वेश्चन वर्ड, उसके बाद में हैज़ हैव प्लस सब्जेक्ट। यहाँ पर आप चेंज देख रहे हैं, हैज़ हैव के बाद में आपको सब्जेक्ट रखना है, negative में आपने हैज़ हैव के बाद में नॉट रखा था। ठीक है, उसके बाद हम बीन लगाएंगे प्लस वर्ब की fourth form and object plus question mark. क्या तुम सुबह से पढ़ रहे हो? Have you been reading since morning. क्या वह तीन दिनों से व्यस्त है? Has she been busy for three days. क्या वह पाँच बजे से सो रही है? Has she been sleeping since five o'clock. अब बात करते हैं interrogative negative सेंटेंस की, यानी इसमें हमें क्वेश्चन मार्क के साथ में नहीं भी दिया गया है, तो हम इसे बनाने के लिए सबसे पहले क्वेश्चन वर्ड रखेंगे, उसके बाद has have plus subject plus not been plus verb की fourth form plus other words, यानी object plus question mark. For example, क्या वह बचपन से दिल्ली में नहीं रह रहा है? Has he not been living in Delhi since his childhood. क्या तुम 1990 से अंग्रेज़ी नहीं पढ़ा रहे हो? Have you not been teaching English since 1990. आप वहाँ कब से नहीं जा रहे हैं? Since when have you not been going there. तुम 10 बजे से किसे ढूंढ रहे हो? Whom have you been searching for since 10 o'clock. So that is it for today. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ हमारे चैनल को Subscribe करना मत भूलिए।